bharat ka samvaidhanik vikas, ये हमारा एक कोर्स चल रहा है, एक प्लेलिस्ट है जो कि हमने आपके यूट्यूब पर आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। ये पूरा पूरा कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसमें आपको किसी भी प्रकार का कोई पैसा नहीं देना है। अगर आप इस पूरे लेक्चर सीरीज को देखेंगे, आप इस पूरे प्लेलिस्ट को देखेंगे तो भारत का जो संवैधानिक विकास है, जहां से किसी भी परीक्षा में दो से तीन प्रश्न अवश्य पूछे जाते हैं। इसका ये भाग छः है। चौथा भाग है दोस्तों, भाग छः है। अगर अभी तक आपने इसके पिछले भागों को नहीं देखा है तो आप इसे जरूर देख लीजिए। आज हम इस भाग छः में एक बहुत ही महत्वपूर्ण अधिनियम जिसे कहा जाता है भारत परिषद अधिनियम 1919 को लेकर आए हैं। यह अधिनियम हमारे भारतीय संविधान के विकास पर बहुत ही दूरगामी प्रभाव डालता है। साथ ही साथ इस अधिनियम के कुछ प्रावधान जो आज भी हमारे देश में नासूर बने हुए हैं, सांप्रदायिकता को बढ़ा रहे हैं, तमाम चीज़ें हैं, ये आज भी हमें प्रताड़ित कर रहा है। तो हम बहुत ही विस्तार के साथ आज इस वीडियो में भारत परिषद अधिनियम व उसके प्रावधानों को देखेंगे। आप यदि इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो मैं आपसे वादा करता हूं कि किसी भी परीक्षा में यदि इस अधिनियम से कोई प्रश्न आएगा तो आप उसे गलत नहीं करेंगे। मात्र पाँच छः मिनट का वीडियो होगा, बहुत छोटा सा है। अगर आप इसको ध्यानपूर्वक देख लेंगे तो आप यकीन मानिए कि आपका एक प्रश्न तो एग्जाम में सही होने जा रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं। अब यहाँ पर देखिए 1909 का ये जो अधिनियम था, कब का? 1909 का ये अधिनियम था। इसको मार्ले-मिन्टो सुधार के नाम से जाना जाता है। इस बात को आप नोट कर लीजिए कि मार्ले-मिन्टो सुधार कहा जाता था। यहाँ पर दो नाम है, एक मार्ले एक मिंटो। इसका क्या मतलब है? ये जो हमारे मिंटो साहब थे ये भारत के वायसराय थे उस समय के, और ये जो सचिव थे उस समय के भारत सचिव, उनका नाम था मार्ले। यदि आप इसके बारे में नहीं जानते हैं कि ये वायसराय कौन थे, भारत सचिव कौन थे, तो आपको अट्ठारह सौ अट्ठावन का जो अधिनियम था उसको जाकर के इसी प्लेलिस्ट में आपको देख लेना चाहिए, क्योंकि ये भी संवैधानिक विकास के तहत ही हुआ था। जब अट्ठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था तो उस समय गवर्नर जनरल को हटा करके उसके स्थान पर वायसराय बना दिया गया था और भारत का प्रशासन कंपनी से लेकर के ब्रिटिश ताज के अंतर्गत दे दिया गया था। तो ये सब बहुत सारी बातें जो कि मैंने उस वीडियो में आपको बताई है, यदि आपने उसे नहीं देखा तो जाके आप उसे देख लीजिए। अब यहाँ पर एक इस अधिनियम के बारे में एक बहुत महत्वपूर्ण उक्ति है जिसे आपको पढ़ लेना चाहिए। ये लॉर्ड मिंटो ने एक पत्र लिखा था। क्या लिखा था? एक पत्र लिखा था। किसको लिखा था पत्र? पत्र लिखा था मार्ले को। किसको लिखा था? भारत सचिव को। उसने कहा था, हम नाग के दांत बो रहे हैं, इसका फल भीषण होगा। मतलब इस अधिनियम के द्वारा जो हमारे वायसराय मिंटो थे, इन्होंने कहा कि हम ऐसा नाक का विषैला दांत बोने जा रहे हैं, ऐसे प्रावधान करने जा रहे हैं, जब ये फल के रूप में निकलेगा भारत में तो इसका फल बहुत भीषण होगा। तो चलिए इसी अधिनियम की इतने खूंखार प्रावधानों को हम जानने का प्रयास करते हैं, जो कि आज भी हम उसका दंश झेल रहे हैं। सबसे पहली बात, ये अधिनियम किस समिति के रिपोर्ट पर आधारित था? तो इसका उत्तर है अरुण अरुणडेल समिति। ये बार बार एग्जाम में पूछा गया है कि 1909 का अधिनियम किस समिति पर आधारित था, तो आपका उत्तर है अरुणडेल समिति की रिपोर्ट पर आधारित था। अब इसका लक्ष्य क्या था, थोड़ा लक्ष्य हम लोग जान लेते हैं। इस अधिनियम का लक्ष्य क्या था। ये जो अठारह सौ बानवे का अधिनियम था जिसमें आपके जिसमें आपको थोड़े से अधिकार दिए गए थे, संवैधानिक अधिकार दिए गए थे कि आप प्रश्न पूछ सकते हैं लेकिन पूरक प्रश्न नहीं पूछ सकते थे। उसी को थोड़ा सा इसको दोषों को दूर करना था, क्योंकि उस समय के जो राष्ट्रवादी थे हमारे देश के, जो स्वतंत्रता सेनानी थे, वो और सुधारों की मांग कर रहे थे। और साथ ही साथ देखिए इसका एक उद्देश्य और था कि भारत में जो बढ़ता हुआ उग्रवाद था और क्रांतिकारी राष्ट्रवाद था, उसका ये सामना भी करना चाह रहा था। मतलब इस प्रकार से इस अधिनियम के द्वारा दो बातें, मतलब दो लक्ष्य निर्धारित कर दिए गए कि अगर इस अधिनियम को पास कर दिया जाएगा तो जो राष्ट्रवादियों की मांग है उसको भी हम दबा मतलब दबा देंगे, और साथ ही साथ जो राष्ट्रवाद और उग्रवाद भारत में पनप रहा उसको भी रोक लेंगे। ये अरुंडेल समिति की रिपोर्ट पर आधारित थी। अब अब इसमें जो सुधार किए गए, सुधार के बारे में थोड़ा सा आप देखिए। इस अधिनियम के द्वारा केंद्रीय विधान परिषद, जो विधान परिषद थी केंद्रीय, जो सेंटर में थी, उसमें सदस्यों की संख्या पहले 16 थी, उसको बढ़ाकर कितना कर दिया गया, 60 कर दिया गया। जाहिर सी बात है 16 से बढ़ाकर 60 किया जाएगा, उसमें कुछ भारतीय सदस्य भी अब की बार से चुने जाएंगे, तो इससे ये होगा कि भारतीयों को लगेगा कि अब हमको भी सरकार में हिस्सा लेने का मौका मिल रहा है। मतलब चालाकी अंग्रेजों की देखिए बहुत ही उच्च स्तर की चालाकी है, आज भी राजनीतिज्ञ इसका प्रयोग करते हैं। और साथ ही साथ जो प्रांतीय सरकार थी उस समय की, प्रांतीय परिषद थी, उसमें बंबई, मद्रास, बंगाल और उत्तर प्रदेश था, उसमें सदस्यों की संख्या बढ़ाकर 50 कर दी गई, और जो छोटे प्रांत थे उसकी संख्या कितनी कर दी गई, 30 कर दी गई। तो ये चीजें आपसे एग्जाम में पूछी जाती हैं कि 1909 के अधिनियम में केंद्रीय विधान परिषद में सदस्यों की संख्या कितनी की गई, तो आपका उत्तर होगा 60। और छोटे राज्यों में कितनी की गई, तो आप बताएंगे 30। बंबई, मद्रास, बंगाल और उत्तर प्रदेश में कितनी की गई, तो आप बताएंगे 50 की गई। तो इस प्रकार से आपसे वो प्रश्न पूछ लेता है, जो कि कठिन नहीं होता, लेकिन फिर भी आप इसमें गलतियां कर जाते हैं। तो यहाँ से इस पेज से आपको लगभग 3 से 4 क्वेश्चन बन जाएंगे। कई बार ये उक्ति ही आपको दे देता है एग्जाम में, हम नाक के दांत बो रहे हैं, इसका फल भीषण होगा, ये किस अधिनियम से संबंधित है, या इसको किसने कहा है, या किसको कहा गया है, किसको लिखा गया था यह पत्र। तो इस प्रकार से तमाम प्रश्न आपसे पूछे गए, क्योंकि इसका बहुत बहुत महत्व है हमारे संवैधानिक विकास में, हमारे देश के लिए, इसलिए आपको इसे जानना चाहिए। अगर आप इसे अच्छे से नोट डाउन कर लेंगे, पढ़ लेंगे, तो मुझे यकीन है कि आप किसी भी परीक्षा में इस अधिनियम का से क्वेश्चन गलत नहीं करेंगे। तो चलिए इसके अतिरिक्त हम आपको एक सूचना देना चाहते हैं। हम पेड कोर्स एक शुरू किए हुए हैं जिसका जीएस बैच ये ऑनलाइन कोर्स है। इसमें पूरा जीएस आपका होगा, जिसमें आपको सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे। जैसे आपका हो जाएगा geography, history, history, polity, economics और साइंस। ये जो पांचों सब्जेक्ट हैं इनकी फीस मात्र तीन हज़ार रुपये है। किसी भी प्रीलिम एग्जाम के लिए ये सफिशिएंट है। इसके अलावा अगर आप इंडिविजुअल भूगोल और पर्यावरण पढ़ना चाहते हैं पूरे विस्तार के साथ UPSC प्री कम मेंस के लिए, यूजीसी, टीजीटी, पीजीटी, केवीएस या अदर एग्जाम के लिए, तो इसकी फीस तीन हज़ार रुपये है। अगर आप ऑफलाइन पढ़ना चाहेंगे तो आप प्रयागराज में सक्षम आईएएस में आप आ सकते हैं, यहाँ पर आप आकर पढ़ सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पर है, इस पर आप हमें संपर्क करके हमसे पूछ सकते हैं और डिटेल के बारे में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर ये जो इस अधिनियम में कुछ प्रावधान थे, उस प्रावधानों के बारे में हम चर्चा करेंगे। देखिए यहाँ पे कहा गया 1909 ईस्वी का अधिनियम नरमपंथी राष्ट्रवादियों, किसके? नरमपंथी राष्ट्रवादियों को संतुष्ट करने के लिए बनाया गया था, परंतु इसका वास्तविक उद्देश्य राष्ट्रवादियों को उलझन में डालना तथा राष्ट्रवादी जमात में फूट डालना, भारतीयों के बीच एकता ना होने देना था। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसका उद्देश्य, क्योंकि उसने पहले ही कहा था कि हम नाक के दांत बो रहे हैं। साथ ही साथ मुसलमानों के लिए जो इसका सबसे खतरनाक प्रावधान था, मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन एवं विशेष सुविधाएं दी गई। ये बार बार पूछा जाता है और इसका ही परिणाम है कि आज हमारे देश में जो वर्ग विभेद है, मुस्लिम हिंदू की बात आती है, यहीं से उत्पन्न होती है। इसके पहले हिंदू मुस्लिम भाई भाई थे और साथ में कंधे से कंधा मिला के लड़ रहे थे और हमारे देश में इतनी बड़ी सांप्रदायिकता की प्रॉब्लम नहीं थी। अब यहाँ पर देखिए, इस अधिनियम के द्वारा कुछ और चीजें की गई। सर्वप्रथम भारत परिषद तथा वायसराय की कार्यकारिणी परिषद में भारतीय सदस्यों को सम्मिलित किया गया। तो ये एग्जाम में आपसे पूछा जाता है कि किस अधिनियम के द्वारा वायसराय की कार्यकारिणी परिषद में भारतीयों को सम्मिलित किया गया है, तो आपका उत्तर होगा 1909 के अधिनियम के द्वारा। ये दो भारतीय थे जिनका नाम है केसी गुप्ता और सैयद हुसैन बिलग्रामी। इनका नाम आप याद रखिए, ये दोनों जो भारतीय थे इनको सम्मिलित किया गया था, इसलिए बार बार आपसे पूछा जाता है कि वायसराय की जो कार्यकारिणी परिषद थी उसमें कौन दो सदस्य सम्मिलित किए गए थे, तो आपका उत्तर होगा केसी गुप्ता और सैयद हुसैन बिलग्रामी। ठीक, इसके बाद भारतीयों को संसदीय शासन व्यवस्था का परिचय इन्हीं सुधारों से क्या हुआ, प्राप्त हुआ। तो आपसे एग्जाम में आईएएस में प्रीलिम में कई बार पूछा गया है स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन में कि संसदीय शासन व्यवस्था का परिचय किस अधिनियम के द्वारा आपको प्राप्त हुआ है, तो आप बताएंगे 1909 के अधिनियम के द्वारा हुआ है। इसके साथ ही साथ सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा, ये बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं। सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा गवर्नर जनरल की कार्य परिषद में सदस्य नियुक्त होने वाले प्रथम भारतीय थे। तो जो गवर्नर जनरल की परिषद थी वो कार्यकारिणी परिषद थी, ये परिषद थी, उसमें नियुक्त होने वाले जो प्रथम भारतीय थे वो कौन थे, सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा। तो तीन लोग हुए, केसी गुप्ता, सैयद हुसैन बिलग्रामी और सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा। इन तीनों का नाम आप याद रखिए, तब जाकर के आप एग्जाम में प्रश्नों का सही उत्तर दे पाएंगे। इसके अतिरिक्त इस अधिनियम में कुछ और चीजें हैं जिसे देख लीजिए। इस अधिनियम के द्वारा इस अधिनियम के द्वारा क्या किया गया, इस अधिनियम के द्वारा सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व प्रणाली को अपनाया गया। क्या किया गया? सांप्रदायिक मतलब जो संप्रदाय थे, जैसे मुसलमान थे आपके देश में, कौन थे? मुसलमान थे, सिख थे, ईसाई थे, उनके लिए अलग से निर्वाचन के लिए क्षेत्र कहा गया कि ये जो मुस्लिम सदस्य हैं ये सिर्फ मुसलमानों को ही क्या करेंगे, उसको चुनेंगे। और जो चुनाव क्षेत्र था, जो चुनाव होता था, उसमें जमींदार, व्यापारी वर्ग, जिला परिषद तथा मुसलमान आदि के आधार पर बनाए गए थे। अर्थात फूट डालो और राज करो की जो नीति है इस अधिनियम के द्वारा बहुत अच्छे से अपनाई गई। अब देखिए यहाँ पर है मुसलमानों के लिए पृथक मताधिकार तथा पृथक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था कर फूट डालो राज करो की नीति अपनाई गई। तो दोस्तों इस बात को आप याद रखिए कि फूट डालो राज करो की जो नीति है संविधान में कब डाली गई, तो इसका उत्तर होगा 1909 के अधिनियम के द्वारा। और यहाँ पर एक प्रश्न आता है, सांप्रदायिक निर्वाचन मंडल का पिता किसे कहा जाता है, तो उसका उत्तर होगा सांप्रदायिक निर्वाचन मंडल का जो पिता है उसे लार्ड मिंटो को कहा जाता है, क्योंकि इसने ही इस चीज को लागू किया था, इसने ही कहा था कि हम नाक के दांत बो रहे हैं। तो इस प्रकार से आपने देखा कि इस अधिनियम के द्वारा बहुत सारे जो प्रश्न हैं आपसे एग्जाम में बन रहे हैं, कम से कम छः सात प्रश्न इस अधिनियम से बनते हैं। अगर आप इन सभी चीज़ों को अच्छे से देखेंगे तो आप बहुत आ, मतलब मजबूती के साथ परीक्षाओं में भाग ले पाएंगे। अब देखिए यहाँ पर जो विधान परिषद थी इसके अधिकारों में कुछ बढ़ोतरी की गई। उसमें क्या था, पहले जो मूल प्रश्न करने वाले सदस्य को पूरक प्रश्न पूछने का अधिकार नहीं था, लेकिन इस अधिनियम के द्वारा यह अधिकार दिया गया, अर्थात पूरक प्रश्न पूछने का अधिकार दिया गया। आपने अठारह सौ बानवे अधिनियम में देखा था, अठारह सौ जो बानवे का अधिनियम था उसमें ये पूरक प्रश्न पूछने का अधिकार नहीं दिया गया था, लेकिन इस अधिनियम में जब मांग की गई भारतीयों द्वारा तो ये अधिकार इन्होंने दे दिया। इसके बाद है सदस्य, जो इसके सदस्य थे, क्या थे, जो इसके सदस्य थे सार्वजनिक हित की हित संबंधी प्रस्ताव प्रस्तुत करने पर तथा उस पर मत के अधिकार, उनको मत देने का अधिकार दिया गया। ऐसा प्रस्ताव पारित करने के लिए पंद्रह दिनों की जो सूचना थी वो आवश्यक थी। आज भी हमारे संविधान में, आज भी जो हमारी जो व्यवस्था है, अगर कोई भी हमको उसमें कुछ करवाना होता है तो जाहिर सी बात है उसके पहले ही हमें क्या देना पड़ता है, सूचना देनी पड़ती लिखित कि हाँ हम इस चीज़ का अधिनियम लाना चाहते हैं। वाद विवाद के समय इसमें संशोधन भी लाया जा सकता था। सरकारी प्रस्तावों को मानने के लिए बाध्य थी, अगर कोई प्रस्ताव पास हो जाता था तो सरकार को मानना पड़ता था। ये विधान परिषद की शक्ति में क्या दी गई, बढ़ोतरी दी गई। तीसरा, वित्तीय मामलों में परिषदों की शक्ति में बढ़ोतरी की गई। बजट पर गैर सरकारी प्रभाव बढ़ा दिया गया, मतलब जो गैर सरकारी सदस्य थे वो इस पे प्रश्न पूछ सकते थे। मतलब सदस्यों को बजट पर, यहाँ देखिए ध्यान से, सदस्यों को बजट पर विचार करने, बजट संबंधी प्रस्ताव पेश करने तथा राजस्व और व्यय के मूल विषयों पर मत देने का अधिकार दिया गया। ये भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण है जिसे आप क्या करेंगे, नोट डाउन करेंगे। लेकिन व्यय की कुछ मदों पर मतदान नहीं हो सकता था जिसका निश्चय सरकार करते थे। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, क्या नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप इसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी कीजिए। क्या कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और यदि आपके मन में कोई प्रश्न हो तो कमेंट करके आप इसे हमसे ज़रूर पूछिए। तो इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। आप अगर अभी तक सारे वीडियोज नहीं देखे इस प्लेलिस्ट के तो आप उसे ज़रूर देखिए। पेड कोर्स में एडमिशन लेना तो उसके लिए आप संपर्क करिए। तो चलिए अगले वीडियो का आप इंतजार करिए। अगले वाले भाग में हम 1919 का जो भारतीय परिषद अधिनियम है उसके बारे में पूरे विस्तार के साथ आपको बताएंगे। धन्यवाद।